एक इंसान था, वो भगवान की बहुत प्रार्थना करता था, बहुत प्रेयर करता था और बहुत मोहब्बत करता था खुद से। एक दिन कुटिया में, कोने में उसको पास में एक आकृति दिखाई दी सिल्वर कलर की। एक दूधिया कलर की रोशनी आदमी के तरह की दिखाई दी। तो वो कहता है, भाई कौन हो? तो वो कहता है, मैं भगवान का भेजा हुआ दूत हूँ। तो वो कहता है, यार मेरा तो समय अभी आया नहीं लगता है मुझे, मेरी उम्र तो अभी चवालीस साल है और मुझे तो अभी और सड़सठ साल जीना है, तो मुझे तो लगता नहीं कि मेरी उम्र अभी पूरी हो गई है। तो वो कहता नहीं, मैं उम्र पूरी नहीं हुई है, भगवान जी के यहाँ से आया हूँ और सर्वे कर रहा हूँ। तो उसने कहा किस चीज का सर्वे कर रहे हो? तो उन्होंने कहा कि भगवान ने एक लिस्ट बनाने को मुझे भेजा है उन लोगों की जो भगवान से बहुत मोहब्बत करते हैं, पूजा करते हैं। तो उसने कहा इस लिस्ट में मेरा क्या काम? तो दूत कहता है कि आप भगवान की बहुत पूजा करते हैं तो इसीलिए मैं आपके पास आया हूँ। तो वो कहता नहीं नहीं, इस लिस्ट में मेरा नाम मत लिखना तुम, इस लिस्ट में मेरा नाम मत लिखना, क्योंकि मैं भगवान को की पूजा करता हूँ, प्यार नहीं करता इतना जितना खुद से करता हूँ। और मैं जो दूसरे लोग हैं जो भगवान की बनाई हुई प्रतिमाएँ हैं, भगवान ने जिन लोगों में वो एनर्जी डाली है, पेड़ पौधे हैं, जंतु हैं, जीव हैं, पक्षी हैं और उनके बनाए हुए इंसान हैं, उनकी मैं बहुत रिस्पेक्ट और केयर करता हूँ और उनसे बहुत प्यार करता हूँ। उतना प्यार करता हूँ मैं उन लोगों से, उतना स्नेह रखता हूँ मैं उन लोगों के साथ जितना मैं भगवान के साथ नहीं रखता। ये बताना आप अपने भगवान को। तो वो दूत वहाँ से चला जाता है। अगले दिन शाम को जब रात को वो इंसान सोने के लिए जाता है, दोबारा से वो प्रतिमा दोबारा से नजर आती है। तो वो जाके उससे पूछता है कि भाई आज किस लिए आए तुम? तो वो कहता है आज मैं तुम्हें इसलिए आया हूँ, ये बताने आया हूँ कि भगवान की एक पर्सनल डायरी है, उसमें एक लिस्ट है, वो कुछ लोगों का नाम उसमें लिख के रखते हैं और उस लिस्ट में तुम्हारा नाम सबसे ऊपर लिखा हुआ है। वो इसलिए कि तुम भगवान को इतनी मोहब्बत नहीं करते जितनी मोहब्बत उसकी बनाई हुई प्रतिमाओं को करते हो। तो कहने का मतलब बहुत सिंपल सा है दोस्तों, खुद से बेइंतहा मोहब्बत करो और चाहते हो कि भगवान आपके सारे काम बना दे, तो दूसरों से ईर्ष्या मत रखो, दूसरों से प्रेम करो।